देखिए, ये है आके का पेड़। आके का पेड़ जो है ये वैसे तो इधर उधर बहुत सारा होता है, सड़कों के किनारे आसपास खूब होता है और लोग इसको कबाड़ मानते हैं, लेकिन ये वास्तव में आयुर्वेद की बहुत ही विशेष औषधि है, बहुत ही गुण देने वाली है, बहुत ही कारगर औषधि है, बहुत ही तेज काम करने वाली औषधि है। ये क्या काम करती है? ये काम करती है जी जोड़ों के दर्द में। जोड़ों का मान लीजिए आपको हाथ में दर्द है, कोहनी में दर्द है, आपको सर्वाइकल का दर्द है, आपको डिस्क का दर्द है, आपको जोड़ों में घुटने में दर्द है, आपके पिंडलियों में दर्द है, या फिर जो आपके सिर में भी दर्द है, मान लो किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द क्यों ना हो, उसके ऊपर ये आग का जो है बहुत विशेष काम करता है। किस तरह से काम करता है? इसका तेल बहुत विशेष काम करता है, या फिर इसके पत्ते जो वो भी गर्म करके आप बांध सकते हैं, वो भी बहुत विशेष काम करते हैं। शरीर में किसी प्रकार की कोई भी सोजन क्यों ना हो, उसकी सोजन को ऊपर भी गजब का काम करता है। तो प्रयोग कैसे करना है वो आपको बताते हैं। प्रयोग करने के लिए देखिए, आप जो है चूल्हे पे जो है वो कर लेंगे, यहाँ पे आग जला करके, आग जला करके जो है चलाएंगे आप इसको एक बार। फिर जो है तेल को गर्म कर लेंगे। तेल को गर्म करके और या फिर पत्ते के ऊपर तेल लगा करके उसको जो है ऐसे थोड़ा गर्म कर लेंगे इस तरह से। यदि पत्ते का प्रयोग करना है आपको तो इस पत्ते को गरम गरम सा करके, ये गरम तेल है देखिए, गरम थोड़ा सा कम हुआ अभी ये, तो इसको गरम करके अच्छी तरह से, या फिर आप पत्ते के ऊपर ही सीधा तेल लगा करके, पत्ते के ऊपर जो है वो अपना सरसों का तेल या फिर तिल का तेल लेकर के वो आप तवे के ऊपर इस तरह से लगा करके गर्म कर लेंगे। तो फिर क्या है, ये पत्ता जो है गर्मा गर्म आपके जहाँ पर भी दर्द है, घुटने में दर्द है या फिर आपके पैर में दर्द है, आपकी एडी में दर्द है, आपके गर्दन में दर्द है, आपकी कमर में दर्द है, वहाँ पर आप इस पत्ते को भी बांध सकते हैं, तो भी अद्भुत काम करेगा। और इस यदि आपने आके का तेल बना करके रखना है तो तेल बनाने का तरीका क्या है, एक लीटर तेल ले लेंगे आप, एक लीटर तेल लेकर के उसके अंदर ऐसे एक पत्ता छोड़ देंगे। उस आपका तेल जब कढ़ाई में डाल करके पूरा गर्म कर लेंगे ना, गर्म होने के बाद एक पत्ते को ऐसे डाल देंगे और थोड़ा सा उससे दूर हट जाएंगे, क्योंकि ये पत्ता जो है जैसे आप तेल में डालेंगे तेल उछलता है, ये सावधानी रखनी है आपको। तो जो है ऐसे एक पत्ता डाल देंगे, इस पत्ते को फिर आपको जलाना है पूरा, और फिर जब ये पत्ता जल जाए उसको निकाल करके छोड़ देंगे चिमटे से। फिर दूसरा पत्ता उसमें डाल देंगे तेल में, कढ़ाई में आपने जो एक लीटर तेल लिया था, फिर उसमें तीसरा पत्ता डाल देंगे, फिर उसमें चौथा पत्ता डाल देंगे, फिर पांचवा पत्ता डाल देंगे। ऐसे एक एक पत्ते करके आपको पूरे के पूरे एक लीटर तेल या सरसों का हो या तिल का तेल हो, उस तेल में डाल करके जलाने हैं। जब ये पत्ते जल जाएंगे, पूरे जल जाएंगे, तो ये आपका तेल तैयार है।
देखिए, या फिर आप भाई घर पे जो है एक लीटर तेल का हम क्या करेंगे इतने तेल का, देखिए इसमें सावधानी रखनी होती है थोड़ी सी, इससे दूर रहना होता है। ऐसे ये पत्ता पटकता है, यदि कच्चा पत्ता होगा ज़्यादा पटकेगा, और यदि आप सूखा पत्ता लेंगे ना, पीला जो हो गया हो, पीला पत्ता ज़्यादा उत्तम होता है वैसे तो, तो इस तरह से आप डालेंगे तेल में तो पटकेगा कम वैसे। तो पीले पीले पत्ते लेकर के सौ के सौ इस तरह जला लेंगे। एक लीटर तेल आप घर में रख लेंगे, किसी को कमर में दर्द है, किसी को हाथ में दर्द है, किसी को कंधे में दर्द है, किसी को घुटने में दर्द है, तो लगातार इस तेल को आप, तेल को जो गर्म लगा थोड़ा लेकर के कटोरी में डाल करके गर्मा गर्म जो है उसके ऊपर जो है मालिश करेंगे, गर्मा गर्म अच्छी, खूब गर्मा गर्म मालिश करनी है, ध्यान रखना है। और उसके ऊपर फिर गर्म गर्म कपड़ा बांध देंगे, कोई बढ़िया मोटा मोटा कपड़ा बांध देंगे, तो सुबह भी करें शाम को भी करें। इस तरह से यदि आप इसका प्रयोग करेंगे ना तो ये अद्भुत काम करता है। आपको मान लीजिए एक लीटर तेल की डिमांड नहीं आपके घर में, तो आप थोड़ा तेल भी बना सकते हो, ऐसे ही तवे पे या किसी पात्र में लेकर के, कढ़ाई में या किसी और बर्तन में, तो उस तरह से थोड़ा तेल जितने का आपको जरूरत हो ना, उसके अंदर आप एक पत्ता, दो पत्ता, तीन पत्ता, चार पत्ता तेल के हिसाब से जला लेंगे और जला करके जो है आप इसको रख लेंगे तेल को। सिर में दर्द हो किसी को, कान में दर्द हो जाए किसी को, किसी भी टाइम रात को दिन में, तो थोड़ा सा गर्म करके उसन उसन सा हो तो जो है उसका प्रयोग कर सकते हैं आप। तो इस तरह से आप इसको पत्ते का प्रयोग करना है और इस तरह से इसका तेल का तेल जो है इस तरह से आपका तेल तैयार हो जाएगा।
पत्ते का नाम बता दीजिए आचार्य जी क्या है?
देखिए पत्ता है जी ये आके का पत्ता, आकड़ा जो होता है जो कि सड़कों के किनारे खूब होता है, जिसको बोने की जरूरत नहीं होती, खूब होता है पार्कों में, रेलवे स्टेशनों में, रोड के बराबर में, तो खूब सारा पत्ते होते हैं ये। तो इस तरह से आप आग का पत्ते का तेल तैयार करके रख लें। सर्दी आने वाली है, आ ही चुकी है वैसे, और पूरी सर्दी इसका तेल का प्रयोग करें, आपके जोड़ में दर्द नहीं रहेगा बिल्कुल भी। आप जो जोड़ स्टिफ हो जाते हैं, जोड़ जो टाइट हो जाते हैं, जोड़ों में सोजन आ जाती है, उस सोजन को भी दूर करेगा। और क्या है, जोड़ों में जो दर्द है उसको भी ये जो चूस लेगा। इन पत्तों के अंदर जो है वात का विशेष गुण होता है, ये कटु रस के होते हैं, तिक्त रस के होते हैं, तो ये वात का छेदन भेदन भी करेंगे और उसका अवशोषण भी करेंगे, तो वहाँ पर आपका जो दर्द है उसको ये चूस जाएंगे। तो इस तरह से आप इस तेल को बना करके प्रयोग कर सकते हैं और जो है <clears throat> कान में भी डाल सकते हैं। और किसी प्रकार का कोई फोड़ा है, किसी प्रकार का कोई दुष्ट वर्ण है मान लीजिए, तो वहाँ पर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से आप घर में इस तेल को बना करके रख लीजिए, आपको बहुत ही अद्भुत लाभ देगा ये। और भी बहुत तरह के प्रयोग इसके कर सकते हैं आप, किसी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो उसमें। तो आप यदि मेरे से संपर्क करना चाहते हो तो हमारा ये नंबर है, Karnal Plus का नंबर, इस पर संपर्क कर सकते हैं। मैं वैद्यराज आचार्य अनुपम, आर्य समाज मंदिर, पुरानी गुड़ मंडी, समालखा से। तो ये हमने आपको बताया, आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और किसी प्रकार की कोई इंक्वायरी है तो इस नंबर से आप मेरे से संपर्क भी कर सकते हैं, क्योंकि हम हर तरह का चिकित्सा इलाज करते हैं।